नवस्कार, News24 टेलिवीजन को पाउर न्यूज मा तपाईलाई हार्दिक स्वागच्छा, म संगम बानिया दशक्वेंद, चितोणको भरतपुर स्थित बुद्ध चोकबाठ 28 वर्षिया कलफणा स्ट्रेष्ट गन्तब्यतर्फ लागदाई थिन उनलाई प्रहरी नायव निरिचक रामचंद्र खनियाले पच्छायर भने इट्टाले हनेर भायपनी तिमिलाई मारी दिन्चु तर श्रेष्टले खनिया को कुरा सहज रुपमा पत्याइनन रा म्याजिक चड़े रा सरासर गन्तब्यतर्फ लागिन तर जब उनी त्रीचोकमा जरिन खनिया त्यहीं आई पुगे खनियाले श्रेष्ट को जोला तानेर भीम्या फ्याकी दे भने लगताई एशीड प्रहार गरे एशीड बाटा 28 बर्चिया श्रेष्ट को कान आखा छाती रा खुट्टामा परे को सा अहिले उनको पचार भरतपुर अस्पताल मा भई रहे को सा अहिले सम्मा एशीड प्रह को खोस कारंत खुले को छाइना तर एशीड प्रहार गरने खनियार श्रेष्ट बीच लामो समय देखी चिन जान रहे को देखिन छा रहे एई भी से आज को पाव नियूज अस्पताल को सैया मा छट पटाय रहे की उनी हुन कलपना स्रेष्ठ अहिले उनी जितवन इस्थित भरतपुर अस्पताल मा उपचार गराई रहे कीछिन प्रहरी का एक जवानले इस्थित प्रहार गरे पसी अहिले उनी उपचार गराई रहे कीछिन कल्पना स्रिष्ठलाई एसीट प्रहार गर्नी उनके चिंजान का ट्राफिक प्रहरी राम चंद्र खनिया हुन। भरतपुर को बुद्ध चोकबाट स्रिष्ठलाई खनियाले पच्छयाउन दे आय का थिये। उनको अनुहार शरीर का बिभिन्न भाग मा एसीट प्रहार भायको थियो। घटना बार एक कल्पना स्रिष्ठले भनिन। कराट एक के लाइंड़ खनियाले बार शरी भी पर बिभिन्न भाग मा थे नहीं अनुहार भी अनुहार भी थियो। कर्या कशक लाद अध्यत स्वाइशाने कर फोणेकल एक घर नार कृॡप टे derivative खुझे। आरे थी बित्षी लुट शंच पीज इस मारत पंध। हो मी आगी खुब यहों को अगयाम भास में ठील सीह धूल कृमगों के प्रणूरे बहुंत संदद हो खुप ट। एता खनी आले भने अज़ई पने आफ़नो गलती स्वीकार गरे काछाईनां। उनले अज़ई पने आफ़ुले एस सीट ना हाने को बताऊंगे आये काछन। स्रिष्टा आफ़ुसंग रिषा आएको र उनलाई समझाऊना खोजदा इस तो घटना भयको खनी आले बताय काछन। तो गिर्षा आफ़ुसम। सिट तो ही जह थार्म कोई इस हिर भीलोम्ट भीलोम्ट अज़दा अज़ई को फने अज़धा की भीलोम्ट संधिन स्ध्रीश्टराइट अईतबार शरीर मा इसीट खनेवनी प्रहरी नायव निरेख्षे खनी याप बिरूद्ध ज्यांगा ज्यान्मार्ने उध्योग मां मुद्दा दर्ता भायको छा। ज्यान्मार्ने उध्योग मां मुद्दा दर्ता भायको छा। ज्यान्मार्ने उध्योग मां मुद्दा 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 भायको छा। फेरी बीज सडक में एसीड प्रहार गरे पची उनको नियत माथी गंभेर प्रस्न उभजिये को छा। प्रहरी जस्तो जिम्यवार संगठन मा कारेरत खनी आले एसीड प्रहार गरे को विशयलाई गंभेर धंगले चान्बेन हुना जरुरी छा। आम मानिस को जिवधन को सुरक्षा को कसम खायर प्रहरी सिवामा आबद्ध भयका मानिस हरुने इस्ता अप्राधी क्रिया कलाप मा समलगन हुनू निके दुखद सत्य हो। प्रहरी नाइव निरिछक रामचंद्र खनिया आफई जिमेवार पद्मा रहका वेक्ती हुन। उनी बाटाई एसीड प्रहार हुनू दुखद सत्य हो हामरा लागी। अहिले खनियालाई प्रहले इरासत्मा लियर कारवाई को प्रक्रिया अगारी बढायको सौ। हामी बाकी संदर्व साहित आउने सो तर तेस अगी एककाई छिन विश्रा। दाशक बेंद निउस्ट्वानिफर टेलिविजन मा पाउर निउस हेरदे उनूंचता पाईर हामी चितोवन को भरतपुर्मा भायको एसीड प्रकरण बारे बोली रहकाचाौ। अब प्रस्तत गर्षां प्रहरी नायव निरिचक रामचंद्र खनियाले कल्पना स्रेश्ट लाई एसीड प्रहार गरे पसी केके क्रिया रो प्रतिक्रिया आई रहे कोशा। अब एही संदर्वा। अपरा धिलाई कारवाही गर्न ग्रिह मंत्री को निर्देशन। ग्रिह मंत्री रामबहादूर थापा एसीड प्रहार बाट गहाईती भय की चितवन की कल्पना स्रेश्ट को स्वास्त इस्तिती बुझन भरत्पूर अस्पताल पुगे का थिये। रक्षेक नहीं भच्चेक भयको बंदै सर्वत्र बिरोध भय पची ग्रिह मंत्री रामबहादूर थापा सुम्बार घटना को बारेमा भुझन भरत्पूर अस्पताल पुगे का हुन। अस्पताल मां कलपनाला भेटे पची ग्रिह मंत्री थापाले दोसी प्रहरी लाए कठोर कारवाही गरने बताये काशन। इसले ग्रिह मंत्रा ले प्रहरी प्रशासन। प्रहरी बाट एस किसिम को घटना हुन। दुखत रहेको र घटनाले प्रहरी र ग्रिह मंत्रा ले राए नाई नै इस्तब्द बनाये का बताये काशन। प्रहरी भित्र ठुलाई सुधार गरनुपर्ने बताऊं दै राष्टर सेबकबाटै महिला दिदिवैने सुरक्षित नहुन। निकई ठुलो दुखत पक्षे भायको उनको भनाये थियो। प्रहरी सुधार का लागी ठोस कदम चालने ग्रिह मंत्रे थापा ले बताये। जन्ताको जिवधनको सुरक्षा गरने जिम्मा पायका प्रहरी होर नई एतिवेला बिभिन्न अप्ता आधिक्रियाकलाप मा संगलंग्न होन थाले काशन। चितोर मा कारेरत ट्राफिक सही रामचंद्र खनियाले एक जना बिभाहित महिला माथी एसीड प्रहार गरे जुन घट्नाको सजाए उनले अब बोगदाई छन। पिडित लाई भरतपुर अस्पताल में पुगेर ग्रिया मंत्री राम बहादुर थापा बादल्ली समेत बेटनु भोर गट्नामा संगलंग्न ट्राफिक सही लाई कडा बंदा कडा कारवाई गर्न सुरक्षा प्रशासन लाई उहाले नेरदेशन पनी दिनो भाकशा। रोकी एन एसिड आतंका। राज की सोरलाई बोलाए र समझाये। तिसको दस दिन पछी युबकले परिवार के अगी युबतिलाई एसिड शापे। साथी सीमा बसनेतलाई पनी एसिड लागे। रद्दोबै जना गंबीर घायते भई। अहिले उनिहरू एसिड आक्रमड को दाग बोकेर हीडी रहे काशन। पुरान कुरालाई बिर्षेर सुन्दर भविस्षे बनावने प्रयास नाशन। सीरा हाकी 14 बर्षी किसोरी माथी पनी बलातकार पची एसिड खनायर हत्या गरिय। तेस्ताई जग्गा को विवाध हुदा छिमेकीले दांकी रिता चौधरी माथी एसिड आक्रमड गरे भने। काशफांडोमा पनी 19 बर्ष के अनिता कार की माथी एसिड आक्रमड भायक थिय। तेस्त लगते नबलपरासे गईडा कोटकी 27 बर्ष के तुलसा सापको टालाई 28 बर्ष का सुनिल कोईरा लाले एसिड प्रहार गरी हत्या गरे का थि। अहिले फिरी कल्पना स्रेष्ट पनी सोही स्रिंखल आको औरको उदाहारन बने कीशिन। समाजमा समेदन हिंता बड़दै जादा युवती र महिला माथिको एसिड आक्रमड भयानक बंदै गई कोछ। मुलुकी अइन ज्यान संबंदी महलमा एसिड आक्रमड को विशैमा कुने उल्लेक सैन। ज्यान सम्मदी महलको सोरा नंमरमा ज्यान मारन सकने कुनेकुरा गरेमा वा ज्यान मारेको भये 10-15 बरस सम्मा र नम अरेको भये 5 बरस देखी 12 बरस सम्मा जेल सजाय हुने वेबस्ता गरेकोछ। डेजार 666-28 गते सर्वोच अदालतले महिला माथी हुने एशिड आक्रमर जस्ता घटना का अपरादिलाई कारभाई गर्ना छुट्टेई कानुन बनावना आदेश दी सके को सा तरह अहिले सम्मा कानुन भने बनना सके को साइना कानुन कमजोर हुदार समाज मा सम्मेधन सिलता गुंदाई जादा एशिड आक्रमर को स्रिंखला बड़ी रहे को सा प्रहरी नायव निरिशक जस्तो पदमा रहेको बेक्ती बाट क्रूर हरकात हुनू आफई मा दुखद्र लज्जास पद घटना हो इसले प्रहरी संगतन काई छबी माथी गंबीर प्रस्ण उपजाई दिये को सा रिपोर्टिंग का लागी चितोवन स्तित टीवी जानलिस्ट सरद आचारे र प्रकास्चिक दिलाई धनेवाद र एतीने आजको पाओ न्यूज थर्फ न्यूज का लागी हामरो विपसाइट www.newspornhunepal.com मा हैन होला साथ है हमिलाई Facebook, Twitter र यूट्यूब मा पनी फालो गरना सक्र होंचा अई देलाई विदादीन होस्ट हामी निरांतर यूज मा छाओ नमस्ते